नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC maker पर। गुड मॉर्निंग सभी को, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। बहुत समय बाद मुलाकात हो रही है हमारी इस समय। आ, कैसा रहा पेपर, जरा एक बार कमेंट में लिखकर बता दीजिए। कैसा क्लास से क्वेश्चन मिले, नहीं मिले, क्या रहा, कैसा नहीं रहा, एक बार कमेंट में लिखकर बताओ। मुझे कुछ क्वेश्चन मिले हैं जो बच्चों ने बताए हैं। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बच्चे नहीं बता पाए, हो सकता है खुशी में ना बता पाए हों, ऐसा भी हो सकता है कि एग्जाम दे के निकले हों, आधे क्वेश्चन भूल ही गए हों कि कौन कौन से क्वेश्चन एग्जाम में आए थे। पर फिर भी जो बच्चों को जो क्वेश्चन याद रह गए या जितने क्वेश्चन याद रह गए, आ, कुछ ने तो बस टॉपिक बता के छोड़ दिए, तो जितना भी रह गया है उसको हम देखते हैं, ठीक है। मतलब एक आइडिया लग जाएगा आपको कि किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चलिए, पहला क्वेश्चन जो आज का है, जो मिला है या जो बच्चों ने बताया है, उसमें एक क्वेश्चन जो आज का है वह है किस गायक को संगीत में भारत रत्न मिला है। पूछा हुआ है किस गायक को सबसे पहले, अच्छा ये किस गायक को सबसे पहले, किस गायक को सबसे पहले संगीत में भारत रत्न मिला है, तो याद रखिएगा ये किसे मिला है, ये मिला है एम एस सुब्बुलक्ष्मी को। किसको? एम एस सुब्बुलक्ष्मी को, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आज पूछा गया है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आज पूछा गया है वो कौन सा था? वो था नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहां पर है? नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में स्थित है? यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में आज पूछा गया है। किस राज्य में स्थित है? तो याद रखिएगा गुजरात में है। इसकी क्षमता कितनी है? तो याद रखिएगा क्षमता है एक लाख बत्तीस हजार। क्या है इसकी जो क्षमता है? ये है एक लाख बत्तीस हजार, ये याद रखिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया है आपका, बिरजू महाराज किस घराने से संबंधित हैं?
बिरजू महाराज जो हैं वो किस घराने से संबंधित हैं? तो याद रखिएगा जो बिरजू महाराज हैं ये लखनऊ घराने से संबंधित है। कहां से? लखनऊ घराना जो है इससे ये संबंधित हैं, ये याद रखना। किससे? लखनऊ घराने से ये संबंधित हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से था। क्या क्वेश्चन था ये तो नहीं मालूम, पर यह बता रहे थे मेजर ध्यानचंद पुरस्कार जो है इससे ये संबंधित था, ये याद रखना। देखो याद रखिएगा जो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार है ये 1992 में हुआ है। सबसे पहला पुरस्कार जो इस ये मिला है ये किसे मिला है? ये मिला है वो शतरंज प्लेयर हैं, क्या नाम है उनका, ग्रैंड मास्टर थे जो, उनका नाम मेरे को याद नहीं आ रहा, आ, उनको मिला है ये, याद रखिएगा। इसका पहले नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, ये याद रखिएगा। मेजर ध्यानचंद जो है इनका जन्म जो है 29 अगस्त का है और इसी को राष्ट्रीय खेल दिवस रूप में मनाते हैं, राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाते हैं, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। उनका नाम मेरे को याद नहीं आ रहा, याद आ जाए यार। हम्म, हाँ विश्वनाथ आनंद, बहुत अच्छे। क्या नाम है वो? है विश्वनाथ आनंद। क्या हो जाएगा? विश्वनाथ आनंद, ये याद रखिएगा। ये बच्चों ने बताया हुआ क्वेश्चन है, जो बच्चे एग्जाम से बाहर निकले थे ना उन्होंने बताए हुए। ठीक, क्वेश्चन आपको क्लास से ही मिले होंगे, ये सारे क्वेश्चन मैंने क्लास में कराए। मैंने आपको कहा था जो जो क्वेश्चन क्लास में कराऊंगा आपको सारे मिलेंगे, और ये सारे क्वेश्चन है जो मैंने क्लास में कराए हैं और आपको ये आपको देखने को मिले हैं। एक क्वेश्चन था आपका ओडिसी नृत्य किससे संबंधित है? शायद ओडिसी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? ओडिसी नृत्य जो है ये किस राज्य से संबंधित है? तो याद रखना ये संबंधित है ओडिशा से। किससे? ये संबंधित है उड़ीसा से। एक आया था कथक, है ना, एक क्वेश्चन आया था कथक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कथक नृत्य जो है ये किस राज्य से संबंधित है? ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक आया हुआ था। किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा यूपी से, उत्तर प्रदेश से। किससे निकला है? तो याद रखिएगा कथा शब्द जो है इससे ये निकला है कथक शब्द, ठीक है, कथा शब्द से निकला है कथक शब्द, ये याद रखिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका क्या आया था? एक क्वेश्चन आया था आपका कि जो आ, नीति आयोग है ये किसके स्थान पर बनाया गया है? नीति आयोग की स्थापना या नीति आयोग ने किसे आ, रिप्लेस किया? अब रिप्लेस को हिंदी में क्या कहेंगे? आ, या किसकी किसके स्थान पर बनाया गया, किसके स्थान पर स्थापित किया गया है, किसके स्थान पर? तो याद रखिएगा योजना आयोग के। मतलब पहले योजना आयोग था, उसको समाप्त कर दिया गया था और 1 जनवरी 2015 से, कब से? 1 जनवरी 2015 से जो है इसे नीति आयोग बना दिया गया था। नीति आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। पहले उपाध्यक्ष कौन थे ये पढ़ के जाइएगा, कमेंट में लिखकर बताइए बेसिकली पहले, ठीक है। इस नीति आयोग की जो फुल फॉर्म है ये भी आपको याद रखनी है। नीति आयोग जो है इसकी जो फुल फॉर्म है वो क्या है? National institute transforming of India, ठीक है, ये याद रखिएगा। क्या हो जाएगा? National institute transforming of national institute of transforming India, ये नीति आयोग की फुल फॉर्म है। क्या है? ये नीति आयोग की फुल फॉर्म है, ये आपके एग्जाम में आएगी। क्या मतलब आपका? ठीक, अच्छा अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और जो आपका आया था वो किससे आया था? एक क्वेश्चन आया था रंगा स्वामी से। अब देखो बच्चों ने रंगा स्वामी कह के छोड़ दिया है, रंगा स्वामी कप हो सकता है, किस खेल से संबंधित है? रंगा स्वामी कप किल किस खेल से संबंधित है? तो याद रखिएगा ये संबंधित है हॉकी से। किससे? ये संबंधित है हॉकी से, ये याद रखिएगा, ठीक है। किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका माता पिता के संरक्षण को लेके था कि जो माता पिता हैं वो बच्चों को जो संरक्षण है वो किसके तहत प्रोवाइड कराते हैं, ऐसा कुछ है ना। तो एक आपको याद रखना है क्या, एक आपको याद रखना है कि जो डीपीएसपी है उसमें आर्टिकल 45 जिसमें जीरो से छह वर्ष की उम्र तक के बच्चों की बात की है, और एक है आपका फंडामेंटल ड्यूटी जिसमें चौदह वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड कराना अभिभावकों का क्या होगा, अभिभावकों का कर्तव्य होगा। तो ये दो चीजें हैं, ये दो चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। एक पर्वत श्रृंखला से क्वेश्चन था, क्या था पता नहीं, पर भारत में याद रखिएगा जो हिमालय की पर्वत श्रृंखला है उसकी सबसे ऊंची चोटी है एवरेस्ट।
पश्चिमी घाट की है अनाईमुड़ी, पूर्वी घाट की है अरमाकोंडा या जिंदगड़ा, ठीक है। आ, अगर विंध्य की बता आ, देखी जाए तो सद्भावना, सतपुड़ा की देखी जाए तो धूपगढ़, और अगर अरावली की देखी जाए तो गुरु शिखर, ये याद रखिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन था आपका डीपीएसपी से, डीपीएसपी किसमें है? तो डीपीएसपी भाग चार में है, आर्टिकल 36 से इक्यावन में है। जो इक्यावन है इसमें इंटरनेशनल पीस यानी कि अंतरराष्ट्रीय संधि की शांति की बात की गई है। और 36 की बात करूं तो ये हो जाएगा आपका डेफिनेशन ऑफ डीपीएसपी, डीपीएसपी की परिभाषा इसमें है, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक। एक क्वेश्चन आपका था कि छियासीवां संविधान संशोधन 2002 का है, याद रखिएगा शिक्षा से संबंधित है, ठीक। इसके अलावा इसमें आर्टिकल 21 ए के तहत फंडामेंटल राइट जोड़ा गया है, इसी के तहत डीपीएसपी में चेंज किया गया है, इसी के तहत फंडामेंटल ड्यूटी जो है इसमें ग्यारहवां जो ड्यूटी है, कौन सा ग्यारहवां ड्यूटी जो है ये क्या किया गया है, ये ऐड किया गया है। जो ग्यारहवां ड्यूटी है ये ऐड किया गया है, ये याद रखना। क्या है, जो ग्यारहवां ड्यूटी है ये ऐड किया गया है। एक सिख गुरु और पटना से संबंधित क्वेश्चन था, हो सकता है यह पूछा हो कि किस सिख गुरु का जन्म पटना में हुआ है या पट, आ, गुरु ग्रंथ पटना साहिब जो है वो किससे संबंधित है, तो याद रखना गुरु गोविंद सिंह जी से संबंधित है। वही आ, अगर देखा जाए तो अंतिम क्या है, वही अंतिम गुरु हैं किसके, सिखों के, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन आपका था कांग्रेस अधिवेशन में कितने लोगों ने भाग लिया है? कांग्रेस अधिवेशन जो है उसमें कितने लोगों ने भाग लिया था? पहला जो अधिवेशन हुआ था 76 लोगों ने, कितनों ने? 76 लोगों ने जो है उसमें भाग लिया था। एक क्वेश्चन ये बताया गया है। एक क्वेश्चन अलकनंदा से संबंधित था, अलकनंदा से संबंधित था, हो सकता है यह पूछा हो कि अलकनंदा और भागीरथी दोनों मिलकर क्या बनाती हैं, तो याद रखिएगा गंगा बनाती हैं, या किस जगह पर मिलती हैं, तो देवप्रयाग में मिलती हैं। किसमें? देवप्रयाग में मिलती हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन है आपका हम्पी, जो हम्पी है ये कहां पर है, तो याद रखिएगा कर्नाटक में है, ठीक है। क्या है? विजयनगर साम्राज्य के अवशेष, क्या विजयनगर साम्राज्य के अवशेष देखने को मिले हैं यहां से, ये याद रखना, ठीक है। एक क्वेश्चन आया है शहनाई वादक से, किससे? एक क्वेश्चन आया है आपका शहनाई वादक से कि जो शहनाई वादक हैं वो कौन है, और शायद ऑप्शन में बिस्मिल्लाह खान है। कौन है? बिस्मिल्लाह खान, याद रखिएगा कौन? बिस्मिल्लाह खान है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इससे संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आज आए थे। आगे याद रखिएगा आपको विकास सर हिंदी के क्वेश्चन कराने वाले हैं, जो क्वेश्चन हिंदी में आए हैं, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर और बुक्का ने की थी, ये याद रखना। मोहम्मद बिन तुगलक के समय की थी, किसके? मोहम्मद बिन तुगलक के समय पर यह हुई है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है, ठीक, बढ़िया। किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब अब विकास सर आ रहे हैं और वो आपको जो है इसके बारे में बताएंगे।